नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं Grand Jotis Secret ई नाम होरोस्कोप 2022 ई नाम बालों का रासी फल 2022 में क्या कहता है अगर आपको अपने जन्म का तिथी मालूम नहीं है तो आप अपने नाम के पहले लेटर से यह जान सकते हैं कि आने वाला साल आपके जीवन में कितनी खुसियां लेकर आएगा कितनी चुनौतियां लेकर आएगा तो चलिए सुरुआत करते हैं अगर आपके नाम का पहला लेटर ई है यानि ई लेटर से आपका नाम सुरू होता है तो आपके पारिवारी जीवन, प्रेम जीवन, दामपत्ती जीवन, करियर, नौकरी, प्यापार, स्वास्त, तमाम चीजें खासकर जो विद्यारती हैं कैसा रहेगा तो चलिए 2022 की बात करने के पहले एक और बात जानने अगर हम निम्रोलोजी की माने तो ये लेटर जो है वो अंक पांच के अंतरगत आता है और अंक पांच बुद्ध ग्रह का होता है, साथ ही कृतिका नच्छतर में आता है इनके स्वामी सूरिदेव हैं और ब्रिस्वरासी के अधीन जो कृतिका नच्छतर है लेकिन ये लेटर का स्वामी सुक्र है, इसका मतलब ये हुआ कि ये लेटर वाले लोगों के लिए 2022 में बुद्ध सुर्य और सुक्र आपको हर तरह की स्थीतियां देगा तो इल नाम बालों आपके लिए 2022 यहां पर देखिए अंग पांच बुद्ध का सुर्य इसलिए क्योंकि अंग जो ये जो लेटर है ये यहां पर कृतिका नच्छतर के अधीन है और तो चले जानते हैं कि सुर्य बुद्ध और सुक्र से 2022 कैसा रहेगा करियर और वेपसाई की बात करते हैं तो 2022 में आपके लिए जो सुरुवात है वो बहुत अच्छा है आप अपने दिमाग का ग्यान का फायदा उठाएंगे इसकी बज़ा से आप करियर में ज्यादा तरक्की करेंगे और प्रयास से आपको सफलता मिलेगी अगर आप जॉब करते हैं तो सुरुवात में ही आपका प्रभाव कारिशेतर पर बना हुआ है जिसकी बज़ा से नौकरी में पद्ध परतिष्ठा बढ़ेगा बस इमानदारी और लगन से आपको काम करना है पदोनती होने के भी योग बनेंगे अगर आप बैपारी है तो वर्स की सुरुवात में छोटे मोटे उतार चढ़ाओ है लेकिन अगर पार्टनर्सिप में काम करते हैं तो बस कहा सुनी के सिकार ना हो जाए इसका धियान रख करते हैं तो रिष्टों पर थोड़ा ध्यान बनाए रखना है क्योंकि जीवन साथी के साथ चोटे मोटे बहस होना जगडे होना दूरियां जैसी चीजे और इस समय घर का महौल न बिगड़ जाए सांती बनाए रखे वैसे तो जीवन साथी के बैभार थोड़ा अजीव ल संतान प्राप्ति के सुबसमचार आपको मिलेंगे और रिष्टे भी आप लोगों के मजबूत होंगे पर जो विद्ध्यार थी हैं उनके लिए पढ़ाय लिकाई पर आपको महनत करना है क्योंकि आप जितना महनत करेंगे उतना ही फल मिलेगा अब आप सोचेंगे गंटे कारण आपके पक्ष में आएगा अक्टूबर नमबर के महने में अगर आप कोई भी प्रतिविता प्रिक्षा आप देते हैं एक्जाम में भाग लेते हैं तो यकिन सफलता मिलने के चांसेज बढ़ेंगे तो उच्छी सिक्षा प्रात कर रहें विद्यारतियों को मेहनत के जो लब के उपर ध्यान न रहकर आप अपने करियर पर या पिर आपके जो तमाम जिम्मेदारियां उस पर आप फोकस किये वे हैं तो ये चीज़ें कहीं न कहीं थोरा से रिस्तों में दूरिया लाएगा पर फिर भी दिल से आप उन्हें प्यार करते हैं और अप्रेल के महन इसे चीज़ें आपके पक्ष में आएगी थोरा सा एक दूसरे को समय देंगे और विस्वास भी आप लोगों का एक दूसरे पर बना रहेगा यकिनन आप उनसे विवाह करना चाहते हैं तो वह भी नौमबर दिसंगबर के महने में हो सकता है और विवाह के बाद यात्रा भ वह आपको आगे बढ़ाएगा आपको फायदा होगा और धन भी आएगा इसमें साइड इंकम के लिए आप साइड बिजनस भी कर सकते हैं हलांकि अगर आपको कहीं पैस इंवेस्ट करना पड़ रहा है बिजनस को लेकर तो आप जरूर कीजिए आपको इसका वेनिफिट भ करें तो आपके लिए जादा अच्छा रहेगा अगर हम इन आमबालों के सुभाव की बात करें तो यह लोग सांथ होते हैं इमोशनल होते हैं जिम्मेदार होते हैं इनमें साहथ भरा होता है नित्त तो करने की चमता होती है और अपनी लाइफ को सतंता के साथ जीना पसंद चाहते हैं इनका एनर्जी लेवल बहुत ज्यादा होता है क्योंकि हमेशा ही बस हमेशा देखिएगा इनामबाले एकदम से चेहकते रहते हैं लगेगा कुछ नों कुछ कड़ते रहें इनको बैठे रहना पसंद नहीं है हाँ थोरा सा अपने रिस्तों के प्रतिये इमांद